नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV Bihar के खास शो अंदर की बात में और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। जैसे जैसे चुनाव करीब आ रहा है वैसे वैसे तोड़फोड़ की राजनीति पूरे देश में बढ़ती जा रही है और हाल ही में बिहार में भी देखा गया कि महागठबंधन की तरफ से सात विधायक जो है उन्होंने महागठबंधन का साथ छोड़कर BJP का दामन थाम लिया। लेकिन अब कहीं ना कहीं चीजें उल्टा होती हुई नजर आ रही है। अब दूसरी तरफ महागठबंधन जो है वो पूरा जी जान लगाकर यह कोशिश कर रहा है कि किस तरह से अब एनडीए के सहयोगी दल को तोड़ दिया जाए और इसके लिए लगातार ऑफर पे ऑफर दिए जा रहे हैं। और इसमें सबसे खास चेहरा जो है वह है चिराग पासवान का। चिराग पासवान एक ऐसे शख्सियत है जिसको लेकर काफी ज्यादा कंफ्यूजन है और महागठबंधन की तरफ से जितने भी दल है, चाहे वो कांग्रेस हो, माले हो या फिर राजद, वह लगातार चिराग पासवान को ऑफर दे रहे हैं कि आप हमारे साथ आ जाइए। और इतना ही नहीं, अब उपेंद्र कुशवाहा और मांझी को लेकर भी कई तरह की चालें चली जा रही है, कई तरह के प्लान बनाए जा रहे हैं कि किस तरह से उन्हें भी तोड़ा जाए और एनडीए को कमजोर किया जाए। और ऐसा होता हुआ इसलिए संभव दिखाई दे रहा है क्योंकि एनडीए में सीट शेयरिंग को लेकर थोड़ा बहुत मुश्किल देखने को मिल रहा है। जितनी मांगे हो रही है सहयोगी दलों की तरफ से उतना फॉर्मूला तय नहीं हो पा रहा है, इक्वेशन नहीं बैठ पा रहा है। तो ऐसे में अब क्या होगा बिहार की राजनीति में, यह सबसे बड़ा सवाल है। तो आइए इन्हीं तमाम मुद्दों पर बातचीत करते हैं। बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है senior journalist Saroj Singh ji. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत धन्यवाद।
सर, अब तो ऐसा देखा जा रहा है कि कहीं ना कहीं अब महागठबंधन की तरफ से कोशिश की जा रही है कि किस तरह से अब एनडीए के सहयोगी दलों को तोड़ा जाए, तो इसके पीछे की वजह क्या है?
इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह है महागठबंधन का बदलापुर। बदला लेना है महागठबंधन को, और बदला किस चीज़ का लेना है? एनडीए में जिस तरह से नीतीश कुमार को लाया गया उसी का बदला लेना है कांग्रेस को, आरजेडी को और तमाम पार्टियों को। तो ये बदला होगा कैसे? जब आपने हमको तोड़ा तो हम आपको तोड़ देंगे, यही ना है फार्मूला भाई। बदला तो इसी तरह चुकाया जाता है। तो जो सियासत में जो बदला लेना है वो चिराग पासवान सबसे ऊपर हैं कि चिराग पासवान को तोड़ा जाए, अपने इंडिया ब्लॉक में उनको शामिल किया जाए। उसी तरह अब तो जैसा आपने कहा कि उपेंद्र कुशवाहा, जो आपकी खबर है कि उपेंद्र कुशवाहा और मांझी जी पर भी डोरे डाले जा रहे हैं कि आप लोग भी चले आइए इधर, मतलब पर्पस साफ है, इंडिकेशन साफ है कि चुनाव की घोषणा के ठीक पहले एनडीए में तोड़फोड़ कर दिया जाए, परसेप्शन बनाया जाए कि एनडीए में इतनी मार काट है, टूट फूट है, मतलब इतना रायता फैला हुआ है एनडीए में कि बहुत मुश्किल है चुनाव में उनको जनता वोट देने वाली नहीं है, क्योंकि नेता आपस में ही लड़ रहे हैं तो कहाँ से पब्लिक वोट देगी। तो गेम प्लान यही है आरजेडी और कांग्रेस का कि तोड़ो एनडीए को, अगर तोड़ सकते हो तो तोड़ दो, और इसकी कोशिश, जैसा आपने बताया कि फुल स्विंग में चल रही है।
सर, ये जो बदलापुर की पटकथा लिखी जा रही है कि कैसे बदला लिया जाए, तो उसमें क्या जो विरोधी है यानी कि जो विपक्ष है उनको यह समझ आ गया है कि चिराग पासवान सबसे कमजोर कड़ी है, उनको आसानी से भटकाया जा सकता है, तोड़ा जा सकता है, क्योंकि लगातार महागठबंधन के सभी दलों की तरफ से ऑलमोस्ट उनको ऑफर दिया जा रहा है।
देखिए, कमज़ोर कड़ी जो बनी है उसकी राजनीतिक परिस्थितियां आप भी समझ रही हैं, हमारे कैपिटल टीवी के दर्शक भी समझ रहे हैं कि एनडीए में चूँकि सीट है नहीं और जब से नीतीश कुमार आए हैं उसके बाद तो और भी मारामारी हो गई और एनडीए ने जो कमिटमेंट किया है बीजेपी ने नीतीश कुमार के साथ, तो अब तो खबरें खुलकर सामने आ गई कि 16 सीटें जनता दल यूनाइटेड को दी जाने वाली है, तो सीट बचती नहीं है, सात सीट ही बचती है, तो जगह है कहाँ? अगर लोजपा की ही बात करें तो पिछला जो चुनाव हुआ उसमें सभी जानते हैं कि छः सीट मिला, एक राज्यसभा की सीट मिली थी, लेकिन इस बार तो उसमें भी मुश्किल है क्योंकि उपेंद्र कुशवाहा भी हैं, जीतन राम मांझी भी हैं, मुकेश सहनी को के लिए भी कोशिश की जा रही है। तो लगता नहीं है कि चिराग पासवान जो चाह रहे हैं उस अनुरूप उनको सीट वहाँ मिलेगा। तो इस चीज़ को उसका एहसास तो आरजेडी के नेताओं को भी है, कांग्रेस के नेताओं को भी है, दिल्ली में जो कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता हैं उनको भी है। तो वो ये कोशिश कर रहे हैं कि क्योंकि जगह नहीं है चिराग पासवान के लिए और चिराग पासवान का कमिटमेंट ज़्यादा है, उनकी महत्वाकांक्षा ज़्यादा है, तो सबसे कमज़ोर कड़ी, जिस शब्द का आपने उपयोग किया कमज़ोर कड़ी, वो फिलहाल चिराग पासवान ही है। देखिए, उपेंद्र कुशवाहा दो तीन सीट में मान जाएंगे, मांझी जी मान जाएंगे, उनके बेटे को अभी एमएलसी बनाया गया है, तो उनको मनाने या तोड़ने में दिक्कत आएगी। लेकिन ये कहते हैं ना कि एकदम पहाड़ के अंतिम छोर पर चिराग पासवान खड़े हैं, मतलब हल्का सा भी धक्का देने से वो हमारे तरफ आ सकते हैं। ये एक उम्मीद है महागठबंधन के नेताओं को, इसलिए सारी जोत आजमाई जो है वो चिराग पासवान को लेकर की जा रही है।
सर, हमने काफ़ी ज़्यादा बातें की है एनडीए में सीट शेयरिंग को लेकर, और इससे पहले आपने एक बात कही थी कि कुछ भी हो इसी में लोगों को फिट बैठना पड़ेगा क्योंकि उनके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, मोदी ब्रांड चल रहा है। लेकिन फिर भी चिराग पासवान इन सब के बावजूद भी लगातार अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं, तो आखिर अब भाजपा क्या दाव चलेगी उनको मनाने के लिए?
देखिए, हमारी तो अभी भी यही समझ है कि चिराग पासवान पूरी कोशिश करेंगे कि एनडीए के पार्ट में वो रहे, अपनी जितनी कोशिश हो सकती है और जितना वो दबाव बना के निगोशिएशन करके सीटें बढ़ा सकते हैं। देखिए, दो सीट पारस जी को, दो सीट उनको तो ऑफर हो ही किया एनडीए की तरफ से। अब एक आध सीट अगर बढ़ानी होगी चिराग पासवान को, जिसके लिए वो दबाव भी बना रहे होंगे अपने हिसाब से, तो वो सीटें उनको मिल सकती है।
तो चिराग पासवान की तो पहली प्राथमिकता, पहला प्यार तो एनडीए है ही, क्योंकि वो भी जान रहे हैं कि जीत की गारंटी मोदी की गारंटी ही है, उसी से वो जीतेंगे और लोकसभा जा सकते हैं। और ज़्यादा प्रयोग वो लोग करते नहीं हैं। कई प्रोग्राम में हम बोल चुके हैं कि लोजपा माइंडसेट के जो नेता हैं, लोग हैं, वो लोकसभा चुनाव में बहुत ज़्यादा प्रयोग नहीं करते हैं। जो जीती हुई पार्टी है उसी के साथ रहना पसंद करते हैं। और जो माहौल है देश का और बिहार का वो तो देख ही रहे हैं आप क्या है। तो इस वजह से चिराग पासवान भी यही कोशिश कर रहे हैं कि कुछ सीटों की संख्या हमारी बढ़ जाए, लेकिन एकदम जब पानी उनको लगेगा कि नहीं एकदम हद से बाहर जा रहा है, तभी इस तरह के जो ऑफ़र है, जो ऑफ़र आपको आपने अपने खबरों में चला ही रहे हैं कि आठ सीट यहाँ और दो सीट यूपी में उनको ऑफ़र किया गया है इंडिया ब्लॉक की तरफ से। एक जो बड़ी बात हुई है वो हम अंदर की बात के दर्शकों को आपके माध्यम से बता देना चाहते हैं कि जो निगोशिएशन पहले तेजस्वी यादव और लालू प्रसाद कर रहे थे चिराग पासवान के साथ, वो निगोशिएशन अब कांग्रेस ने अपने हाथ में ले लिया है और कांग्रेस अपने हिसाब से प्रपोजल दे रही है चिराग पासवान को कि हम निगोशिएट कर रहे हैं, हम आपसे बात करेंगे। देखिए, रामविलास पासवान जी भी सोनिया गांधी के बहुत करीब थे, अगल बगल ही रहते थे दोनों, एक दस जनपद में एक बारह जनपद में रहते थे। तो और सोनिया गांधी तो एक बार पैदल पैदल चली गई थी वहाँ पे रामविलास जी के यहाँ पे, तो उसके बाद तो सियासत ही बदली देश की। तो एक नज़दीकी रही है कांग्रेस के साथ रामविलास पासवान की फैमिली की। चिराग पासवान को लेके कांग्रेस उसी जो नज़दीकियाँ हैं उसी को एक्सप्लोर करना चाहती है और चाहती है कि इंडिया ब्लॉक को मजबूत किया जाए। लेकिन जो सबसे बड़ा पर्पस है, जो शुरुआत में ही हमने कहा पूरा में, कि एनडीए को तोड़ो, एनडीए को तोड़ो और माहौल को ख़राब करो। चिराग पासवान को जिन शर्तों पर लाना है ले आइए, मांझी जी को जिन शर्तों पर लाना है ले आइए, कुशवाहा जी को जिन शर्तों पर लाना है लाइए, ताकि एक तोड़फोड़ की स्थिति एनडीए में दिखे और परसेप्शन बने कि महागठबंधन ही बिहार में जीत रहा है, एनडीए जीत नहीं रहा है।
सर, चिराग पासवान की मजबूरियाँ तो समझ में आती है कि उनकी शर्तों पे उन्हें तोड़ा जा सकता है, लेकिन अगर उपेंद्र कुशवाहा जो कि काफ़ी स्ट्रांग नेता हैं और उनको तोड़ना थोड़ा मुश्किल लगता है एनडीए से, तो आखिर उनको और फिर मांझी को किन शर्तों पे तोड़ेगी महागठबंधन?
नहीं, आपका सवाल बहुत दुरुस्त है आत्मजा जी कि कुशवाहा जी को और मांझी जी को तोड़ना मुश्किल है। हम वो बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कोशिश की कर रहे हैं। इंडिया ब्लॉक की तरफ से ये कोशिश है, टूटेंगे नहीं टूटेंगे वो तो उपेंद्र को हाँ, एकदम एकदम ऑफर दिया जा चुका है, दिया नहीं जाएगा, ऑफर दिया जा चुका है कि आपको मनमाफिक सीटें दी जाएगी जहां से आप लड़ना चाहते हैं।
सर, कोई ऑफर तो दिया जाएगा ना?
देखिए एनडीए में क्या हो रहा है कि मनमाफिक सीटें भी नहीं मिल रही है, और जितनी संख्या चाहिए इन लोगों को वो भी नहीं मिल रही है। तो इंडिया ब्लॉक और खासकर कांग्रेस ने जब से ये कमांड लिया है तो वो तो कह ही रहा है कि आपकी मनमाफिक सीटें हम देंगे, लेकिन हम आपको बार बार कह रहे हैं कि जो पुराने साथी हैं एनडीए की, वो पहले पूरी कोशिश करेंगे कि एनडीए में ही उनकी बात बन जाए। एनडीए में जब बात नहीं बनेगी, जब लगेगा कि अब गुजारा एकदम नहीं है, मतलब सांस लेना भी मुश्किल है, तभी वो दूसरे विकल्प पर बात करेंगे। और वो विकल्प के रूप में तो प्रपोजल उनके पास आया हुआ है, तब निगोशिएशन होगा, डिस्कशन होगा, तो टूट फूट पड़ेगी एनडीए में। लेकिन फिलहाल कोशिश इन लोगों की भी है कि एनडीए के पार्ट में रह के ही अपनी सीटों की संख्या को बढ़ाया जाए। लेकिन नीतीश कुमार का इतना दबाव है भाजपा के ऊपर फिलहाल आज की तारीख में कि नीतीश कुमार की किसी बात को भाजपा का शीर्ष नेतृत्व, बिहार का नेतृत्व नहीं, मैं शीर्ष नेतृत्व की बात कर रहा हूँ, उसको काटने की स्थिति में नहीं है। कारण वजह वही लोग बता सकते हैं, बड़े नेता बता सकते हैं, जमीन पर तो कोई कारण समझ में नहीं आता।
सर, मेरा आखिरी सवाल है आपसे कि ये जो कहानी बदले की लिखी जा रही है, आपको क्या लगता है कि ये सफल हो पाएगी? क्या तोड़ पाने में उनके जो घटक दल है उसको सफल हो पाएगा इंडी ब्लॉक?
सियासत में कोशिश की जाती है, संभावना टटोली जाती है, बहुत तरह की संभावना होती है जिसको टटोलने का काम लोग करते हैं, बड़े नेता करते हैं, बड़ी पार्टियां करती है। लेकिन जहाँ तक हम समझ पा रहे हैं, सवाल आपने हमसे ही किया, तो हमको लगता है कि चिराग पासवान को लेके कोशिश बहुत ज़्यादा ये लोग करेंगे, महागठबंधन के लोग। उपेंद्र कुशवाहा और मांझी को लेके तो उतनी कोशिश नहीं होगी, लेकिन चिराग पासवान को लेके एक जो होता है ना एक्स्ट्रा एफर्ट लगा देना किसी काम के लिए, तो वो एक्स्ट्रा एफर्ट वो लोग ज़रूर लगाएंगे और लगा भी रहे हैं। लेकिन अंतिम फैसला चिराग पासवान को करना है। दस तारीख को वो आ ही रहे हैं वहाँ वैशाली लोकसभा में, बड़ी सभा उनकी होनी है और वहाँ जो मोमेंटम बनेगा, वहाँ जो उसकी लाइन होगी, उसी से तय हो जाएगा कि चिराग पासवान का अगला कदम क्या होने वाला है।
सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, बिहार की राजनीति में अभी भी काफी सारी चीजें देखने को मिल रही है। खबरें आ रही हैं कि कहीं ना कहीं अब इंडी ब्लॉक जो है वह इस कोशिश में जुटा है कि किस तरह से कैसे भी करके एनडीए के जितने घटक दल हैं उन्हें तोड़ा जाए और एनडीए को बिहार में तो कमजोर कर दिया जाए ताकि उसके पास जीतने के मौके थोड़ा कम रहे। लेकिन ऐसे में सबसे कमजोर कड़ी चिराग पासवान ही नजर आ रहे हैं, क्योंकि उपेंद्र कुशवाहा और मांझी को लेकर अभी भी क्लियर बहुत है कि वह अपना मन बहुत जल्दी नहीं बदल पाएंगे और उनके चांसेस बहुत कम है कि वह साथ छोड़ दें एनडीए का और इंडिया गठबंधन में चले जाए। लेकिन चिराग पासवान को लेकर अभी भी संशय की स्थिति बनी हुई है। तो आपको क्या लगता है कि वाकई में चिराग पासवान जो है, अगर उनको मनचाहा सीट नहीं मिलता है तो वह एनडीए का साथ छोड़कर इंडिया गठबंधन की तरफ चले जाएंगे? आप अपने विचारों को कमेंट करके हमारे साथ जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें। आज के इस खास शो में बस इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।